नमस्कार दोस्तों बोल्सकाई में आपका सौगत है भोजपुरी मॉडल और एक्ट्रस अकांगशा दूबे ने रविवार को एक होटल में खुद की चान लेगी वो महस 25 साल की थी अकांगशा दूबे के इस तरह निधन से भोजपुरी इंडस्ट्री में शोक की लहर दोर पड़ी है पुलिस का कहना है कि ये मामला खुदकुशी का हो सकता है अकांगशा दूबे के निधन पर भोजपुरी सिनेमा के तमाम सेलेब्स ने शोक व्यक्त किया है वहीं अब उनके बॉइफरेंट समर सिंग ने सोचल मीडिया पर एक इमोशनल पोस्ट के जरिये रियक्शन दिया है समर सिंग ने इंस्टाग्राम हैंडल पर एक पोस्ट शेयर किया है जिसमें उन्होंने लिखा निशब्द आर आईपी अकांगशा दूबे इसके साथ ही उन्होंने रोने वाली इमोजी भी बनाई है मालूम हो कि अकांगशा दूबे ने वैलन्टाइन डे के मौके पर समर सिंग के साथ कई फोटोज पोस्ट की थी अब अकांगशा के निधन के बाद ये फोटोज इंटरनेट पर वाइरल हो रही है समर सिंग की बात करें तो वो एक भोजपूरी आर्टिस्ट है उन्होंने कई सारे सूपर हिट गाने गाए हैं 2012 में अपने करियर की शुरुवात करने वाले समर सिंग को साल 2015 में आए उनके गाने गन्ने का रश से मिली शुरुवात इसके बाद उनके गाने एक के बाद एक हिट होते चले गए उनकी फैन फॉलोविंग और पॉपुलारिटी भी बढ़ते चले गई समर सिंगिंग के साथ साथ आक्टिंग भी जानते हैं और साल 2019 में भोषपुरी में बनी फिल्म विनाशक से अपनी आक्टिंग डेबियू कर चुके हैं समर और अकांग्शो की बांडिंग बेहत खास थी दोनों ने साथ में कई सारे म्यूजिक वीडियो भी बनाए दोनों साथ में काम करना पसंद करते थे साथ ही हमेशा एंगेज भी रहते थे इसके अलावा दोनों सोशल मीडिया पर भी आक्टिव रहते थे और साथ में तस्वीरे शेयर करते रहते थे दोनों ने एक महीना पहले यानि वैलन्टाइन डे के दिन अपने रिलेशनशिप को आफिशिल किया था अब रिलेशनशिप के एक महीने में ही आखिर अकांगशा ने ऐसा क्यूं किया इस बारे में लोग तरह तरह के कयास लगा रहे हैं फिलाल आपका क्या कहना है इस पर कॉमेंट सेक्शन में लिए कर जरूर बताएं वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें